हेलो दोस्तों, मैं हूं Parveender और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं सोलर digital marketing plan या फिर digital marketing strategy for solar panel dealer, solar panel distributor, installation business और सोलर पैनल का आपका किसी भी टाइप का अगर बिजनेस है उसके लिए यहाँ पर मैं डिजिटल मार्केटिंग की जो स्ट्रेटजी है इस वीडियो के अंदर कंप्लीट स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कवर करने वाला हूँ। कैसे आप अपने सोलर पैनल के बिजनेस को डिजिटल मार्केटिंग या फिर ऑनलाइन मार्केटिंग का यूज़ करके ग्रो कर सकते हैं, गूगल और सोशल मीडिया का यूज़ करके कैसे आप अपने सोलर पैनल के बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैं स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप आपको सभी चीज़ें बताने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, मैंने काफ़ी चीज़ें यहाँ पर नोट डाउन कर रखी हैं, उन सभी को हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर मैं कवर करने वाला हूँ जो हमारा इंपॉर्टेंस है, जो सोशल मीडिया या फिर गूगल my business है या फिर जो आपकी कस्टमर जर्नी है सोशल जो सोलर पैनल बिजनेस के लिए वो कैसे काम करेगी, आपके लिए वेबसाइट क्यों ज़रूरी है, गूगल के ऊपर आप कैसे रैंक कर सकते हैं और सोशल मीडिया से जो लीड जनरेशन है वो कैसे हो सकती है। इसके साथ ही लास्ट में मैं यहाँ पर बात करूंगा कॉस्टिंग के बारे में और सबसे लास्ट में मैं बात करूंगा समरी के बारे में। अगर आपको जो भी चीज़ें समझ में नहीं आती हैं पूरी वीडियो के दौरान तो आपको लास्ट में मैं समराइज करने वाला हूं कि आपको जो लास्ट स्टेप हैं वो क्या लेने हैं और आपको क्या करना है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं सभी चीज़ों को मिनिमाइज़ कर देता हूँ, उसके बाद में हम वन बाय वन सभी चीज़ों को यहाँ पर कवर करने वाले हैं ताकि आपको भी ईजिली सारी चीज़ें समझ में आएँ। तो यहाँ पर मैं आता हूँ, सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि जो हमारा इम्पोर्टेंस है, जो डिजिटल मार्केटिंग की या फिर ऑनलाइन मार्केटिंग की जो इम्पोर्टेंस है वो क्यों ज़रूरी है। जैसा कि आपको पता है जनरली आज का जो टाइम है यहाँ पर जो यूज़र सर्च करते हैं, people search everything on internet, जो लोग हैं वो सब कुछ इंटरनेट के ऊपर सर्च करते हैं। अगर उन्हें किसी इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है तब भी वो गूगल के ऊपर सर्च करेंगे, अगर कुछ चीज़ें उन्हें बाई करना है तब भी वो गूगल के ऊपर सर्च करेंगे, अगर कोई सर्विस की रिक्वायरमेंट है तब भी वो गूगल के ऊपर सर्च करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और आप जनरल अपनी लाइफ से के अंदर भी आप देख सकते हैं कि हम जो गूगल का यूज़ या फिर सोशल मीडिया का यूज़ है उसका यूज़ हम काफ़ी ज़्यादा करते हैं। तो यहाँ पर जो डिजिटल मार्केटिंग है इसीलिए वो ज़रूरी है। यहाँ पर मैंने कुछ डाटा कलेक्ट किया है, उन्यासी से लेकर बयासी परसेंट के बीच में जो कंज्यूमर हैं वो गूगल सर्च का यूज़ करते हैं या फिर ब्रांड वेबसाइट का यूज़ करते हैं या फिर वो कस्टमर रिव्यूज़ को रीड करते हैं। इन सभी चीज़ों को वो देखते हैं, जो कि सारी चीज़ें डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड है। अब बात करते हैं डिजिटल मार्केटिंग ज़रूरी क्यों है और क्या आता है इसके अंदर।
अब Digital Marketing जो है वो काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव होती है अगर हम उसका कंपैरिजन करें ट्रेडिशनल मार्केटिंग के साथ में। इसको मैं एक एग्जांपल के एग्जांपल के साथ आपको समझाता हूँ। अगर मान लीजिए आपको किसी अपने लोकल आपकी जो शॉप है उसके लिए आपको किसी चौराहे के ऊपर या फिर किसी लोकल न्यूज़ चैनल के अंदर अगर आपको एड रन करवाना है तो आपको अप्रोक्सीमेट वन मंथ के बीस से लेकर पचास हज़ार रुपये देने पड़ सकते हैं। दूसरा, यहाँ पर आपको ये भी पता नहीं होता कि जो टारगेटेड जो रीच है वो क्या सही लोगों को जाएगी, कितने लोगों ने आपकी एड को देखा है। अगर वही पैसे अगर आप Digital Marketing के अंदर लगाते हैं पचास हज़ार रुपये, तो आपको पचास हज़ार के बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको रिटर्न यहाँ पर मिलेगा। तो इसीलिए जो Digital Marketing है वो काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है। और जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है, अगर आप न्यूज़पेपर के अंदर डलवाते हैं तो पहली बात तो ये कि न्यूज़पेपर के अंदर आपको जो दस पंद्रह बीस हज़ार के अंदर आपको एक छोटा सा कॉलम मिलेगा जिसको लोग इग्नोर कर देते हैं। अगर आप फ्रंट पेज के ऊपर या फिर आप लास्ट पेज के ऊपर या फिर कोई अगर आप न्यूज़पेपर के अंदर भी कोई बड़ी स्पेस के अंदर अपना एड रन करवाते हैं या फिर एड डलवाते हैं वहां पर, तो उसके लिए भी आपको काफ़ी अच्छी कॉस्टिंग देनी पड़ती है, वो भी वन टाइम के लिए। तो यहाँ पर जो Digital Marketing है वो काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है। अब दूसरे नंबर के ऊपर आता है जो आपकी रीच है। अगर आपकी मल्टीपल ब्रांच है तो आप नेशनल या फिर आप स्टेट लेवल के ऊपर जो आपकी रीच है वो इजीली यहाँ पर हो जाएगी। आप अपनी सभी ब्रांचेज के लिए Digital Marketing यहाँ पर कर सकते हैं। वहीं पर अगर आप ट्रेडिशनल मार्केटिंग की बात करें तो वो चीज़ें करना काफ़ी मुश्किल होता है। अब बात करते हैं टारगेटेड कस्टमर की। अब यहाँ पर क्या है, अगर आप न्यूज़पेपर के अंदर ऐड डलवाते हैं तो हमें पता नहीं होता कि कौन उस न्यूज़पेपर को रीड करने वाला है, किसी ने रीड किया भी या फिर नहीं किया। तो यहाँ पर जो, लेकिन Digital Marketing के अंदर ऐसा नहीं होता है। जब गूगल के अंदर कोई सर्च करेगा सोलर पैनल इन फरीदाबाद या फिर सोलर पैनल इन दिल्ली या फिर सोलर पैनल फॉर हाउस, तभी हमारी वेबसाइट दिखाई देगी। और सेम हमारा सोशल मीडिया के अंदर होगा। जिन लोगों को हम टारगेट करना चाहते हैं, मान लीजिए हम बीस से हम पच्चीस से लेकर जो चालीस साल के जो लोग हैं उनको हम ऐड दिखाना चाहते हैं अपने सोशल मीडिया, अपने सोलर पैनल बिजनेस के लिए, तो यहाँ पर हम सिर्फ उन्हीं को ऐड दिखाएंगे। या फिर जो ऐसे लोग जो बिजनेसेस करते हैं या फिर बिजनेस पे बिजनेस के अंदर इंटरेस्टेड हैं उन लोगों को हम दिखा सकते हैं ऐड, ताकि वो सोलर पैनल लगवाएं। जो डिसीजन मेकिंग के अंदर लोग हैं उनको यहाँ पर क्या है, जो कस्टमर है वो टारगेटेड होगा, सभी डाटा यहाँ पर हमारा अवेलेबल मिलता है। दूसरा जो आर ओ आई है वो आपकी यहाँ पर ट्रेडिशनल मार्केटिंग की बजाय बहुत ही ज़्यादा है, उसके कंपैरिजन में आपकी बहुत ही ज़्यादा है। चौथे पॉइंट के ऊपर हमारा है जो Digital Marketing है, जो ऑनलाइन मार्केटिंग है, इसको ट्रैक करना काफ़ी इजी है। अगर आपने टीवी के अंदर ऐड चलवाई या फिर आपने न्यूज़पेपर के अंदर ऐड डलवाई या फिर आपने किसी चौराहे के ऊपर अपना बैनर या फिर पोस्टर लगवाया, तो आप वहां पर मॉनिटर नहीं कर सकते कि कितने लोगों ने देखा और कितने लोगों ने सही देखा। तो यहाँ पर जो ट्रैक और मॉनिटर है वो Digital Marketing के अंदर काफ़ी इजी होता है। हम इजीली ट्रैक कर सकते हैं कितने लोगों ने हमारी वीडियो को देखा, कितने लोगों ने हमारी पोस्ट को देखा, या फिर कितने लोग हमारी वेबसाइट के ऊपर आए, या फिर कितने लोगों ने हमें इंक्वायरी या फिर फॉर्म सबमिट किया। वो सभी चीज़ें हम यहाँ पर देख सकते हैं।
उसके बाद में आता है कि जो क्यों ज़रूरी है, सबसे ज़रूरी इसलिए है कि आपके अगर आप नहीं करेंगे तो आपके जो कंपटीटर हैं वो ऑलरेडी डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हैं। जैसा कि हम एग्जांपल है सोलर पैनल इन दिल्ली, यहाँ पर जो लोग हैं वो ऐड भी चला रहे हैं। उसके बाद में अगर आप देखें यहाँ पर सभी के जो वेबसाइट यहाँ पर अवेलेबल है, अब तो जो डिजिटल मार्केटिंग है वो आपके कंपटीटर कर रहे हैं। अगर आप नहीं करेंगे तो जो ऑनलाइन जो लोग सर्च करने वाले हैं वो सभी कस्टमर वहाँ पर चले जाएंगे। उसके बाद में छठे नंबर के ऊपर आता है आपकी जो ब्रांड रेपुटेशन है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जनरली अगर कोई बड़ा प्रोजेक्ट आता है सोलर पैनल के अंदर तो वो आपकी ब्रांड रेपुटेशन को भी चेक करते हैं। ब्रांड रेपुटेशन को वो कैसे चेक करेंगे, आज आज का जो टाइम है यहाँ पर ब्रांड रेपुटेशन चेक करने का सिंपल मीनिंग होता है, वो गूगल के ऊपर जाएंगे, आपके ब्रांड के रिलेटेड वो रिव्यूज़ देखेंगे, देखेंगे कि आपने आपके ब्रांड का सोशल मीडिया कैसा है, वेबसाइट कैसी है, वहाँ पर आपने क्या चीज़ें ऐड कर रखी हैं, किस टाइप के जो प्रोजेक्ट हैं वो आपने कंप्लीट किए हैं, वो सभी डिटेल आपकी ऑनलाइन अवेलेबल होना ज़रूरी है। इसलिए आपको अगर आप बड़े प्रोजेक्ट करना चाहते हैं तो आपकी ब्रांड रेपुटेशन ऑनलाइन मैनेज करके रखना काफ़ी ज़रूरी है। अब यहाँ पर इन सभी का बेनिफिट आपको क्या होगा, आपको जो क्लाइंट है वो अच्छे क्लाइंट मिलेंगे, टारगेटेड क्लाइंट मिलेंगे, जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो आपका यहाँ पर काफ़ी अच्छा होगा। तो अभी तक हमने इंपॉर्टेंस को समझा। अब बात करते हैं कि जो डिजिटल मार्केटिंग है, ऑनलाइन मार्केटिंग काम कैसे करती है। जो सोलर पैनल के लिए अगर हम देखें तो जो डिजिटल मार्केटिंग या फिर जो कस्टमर जर्नी है, सबसे पहले हम कस्टमर जर्नी के बारे में बात करते हैं। तो कस्टमर जर्नी हमारी यहाँ पर तीन तरीके की होती है। एक तरीका जो है यहाँ पर मैंने मेंशन नहीं किया। सबसे पहला होता है कि लोकल के अंदर लोग जाते हैं और वहाँ पर आपकी शॉप के ऊपर आते हैं जिनको लगवाना होता है और वो वहाँ पर इंक्वायरी करते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर लोग गूगल के ऊपर सर्च करते हैं। तीसरे नंबर के ऊपर आप सोशल मीडिया को स्क्रॉल करते हैं। अब यहाँ पर आपका तीनों जगह प्रेजेंस होना ज़रूरी है। अब मान लीजिए अगर गूगल के अंदर किसी ने आपकी ऐड देखी या फिर सोशल मीडिया के अंदर आपकी ऐड देखी और वो आपकी दुकान के सामने से जाते हैं तो काफ़ी हाईली चांसेस हैं कि वो आपके पास में आएंगे, दूसरे बिजनेसेस के पास में या फिर दूसरे डीलर distributor के पास में जाने के जाने की बजाय वो आपके पास में ज़्यादा आएंगे अगर उन्होंने आपकी ऐड पहले से सोशल मीडिया के ऊपर या फिर गूगल के ऊपर देखी है तो। इसलिए आपका ऑफलाइन जो शॉप है उसके साथ साथ आपकी जो डिजिटल मार्केटिंग है वो काफ़ी ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि हम यहाँ पर दो तरह से जो डिजिटल मार्केटिंग के अंदर यहाँ पर आपके पास में कस्टमर आ सकता है। सबसे पहला है कि लोग गूगल के ऊपर जाएंगे, सर्च करेंगे। दूसरा हमारा सोशल मीडिया के अंदर हम लोगों को ऐड दिखाएंगे अपने सोलर पैनल की, वहां से आपके पास में जो इंक्वायरी है वो आएंगी। अब गूगल के ऊपर तीन तरीके हैं, गूगल एड्स है हमारा, गूगल my business है और SEO है। इनको मैं नेक्स्ट स्टेप के अंदर कवर करने वाला हूँ। तो अभी तक हमने देखा कि आप कैसे, क्यों ज़रूरी है और जो कस्टमर की जर्नी है सोलर पैनल के अंदर वो क्या रहती है। अब सबसे पहला हमारे लिए ज़रूरी है कि हमारे पास में, आपके पास में एक अपनी वेबसाइट होना ज़रूरी है। आप पाँच से दस पंद्रह पेजेस की एक अच्छी वेबसाइट आप यहाँ पर बनवा सकते हैं और अपनी वेबसाइट के अंदर जो आपने प्रोजेक्ट कंप्लीट किए हैं, आप किस तरह की सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं, कौन से एरिया के अंदर सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं, या फिर आप जो भी जो सोलर पैनल है कौन सी कंपनी के आप लगाते हैं, तो वो सारी डिटेल आपकी अपनी वेबसाइट के अंदर मेंशन होना चाहिए। अगर आप सैंपल के लिए वेबसाइट देखना चाहते हैं तो जो आप वेबसाइट देख सकते हैं, मैंने एक क्लाइंट के लिए बना रखी है, उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा या फिर मैं बाद में इस चीज़ को आपको ज़रूर बताऊंगा। तो आपकी जो वेबसाइट है वो अच्छी होनी चाहिए ताकि जो लोग हैं वो आपकी वेबसाइट को देखें, कंप्लीट इंफॉर्मेशन उनको मिले। अगर आपके पास में इंक्वायरी आती है तो उनको भी आप अपनी वेबसाइट को भेज सकते हैं ताकि वो सारी चीज़ों को रीड करें। अब वेबसाइट का यहाँ पर डबल बेनिफिट है, आपको एक तो सारी डिटेल आप उनको ईजिली शेयर कर सकते हैं, दूसरा जो आपकी वेबसाइट के ऊपर विजिट करते हैं उनको आप दोबारा भी ऐड दिखा सकते हैं ब्रांडिंग के लिए। काफ़ी ऐसे कस्टमर होते हैं जिन्होंने इंक्वायरी तो की होती है लेकिन वो आपसे लगवाते नहीं हैं या फिर वो आपके पास में दोबारा नहीं आते हैं। ऐसे लोगों को आप तुरंत ऐड दिखा सकते हैं दो चार या फिर पाँच से दस दिन के अंदर हम, क्योंकि जो सोलर पैनल का बाइंग का प्रोसेस है वो ऐसा नहीं है कि यूजर आज आया और वो आज ही बाई कर लेगा, वो टाइम लगाएगा, इंक्वायरी करेगा, रिसर्च करेगा। तो इस दौरान अगर हम उसको बार बार ऐड दिखाते हैं तो हमारी जो इमेज है तो उसके माइंड के अंदर एक अच्छी इमेज वहां पर क्रिएट होती है। तो इसलिए आपका वेबसाइट का होना बहुत ही ज़रूरी है। वेबसाइट आपका गूगल एड्स के अंदर भी हेल्प करेगा, आपको गूगल के अंदर रैंक करने के लिए भी हेल्प करेगा और लोकल SEO के अंदर भी आपका हेल्प करे, आपकी जो वेबसाइट है वो काफ़ी हेल्प करेगी। अब हमने वेबसाइट का देखा, अब बात करते हैं कि गूगल के ऊपर आप कैसे रैंक कर सकते हैं। तो गूगल के ऊपर रैंक करने के तीन तरीके हैं। सबसे पहला है हमारा गूगल सर्च एड्स, दूसरा है हमारा SEO ऑर्गेनिक और तीसरा है हमारा लोकल SEO. इसको हम प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ में देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने सर्च किया गूगल के ऊपर सोलर पैनल इन दिल्ली, तो यहाँ पर सबसे ऊपर आप देख सकते हैं एक हमारा ऐड है जिसके आगे लिखा हुआ है एडी, तो ये हमारा गूगल का सर्च एड है, यानी कि जब भी कोई सर्च करेगा तो यहाँ पर हमारा ऐड दिखाई देगा। अब यहाँ पर लोग जो कीवर्ड हैं, जो ये ऐड होते हैं गूगल सर्च एड होते हैं, कीवर्ड के बेस के ऊपर होते हैं। अब कीवर्ड क्या होते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पर हम बात करें सोलर पैनल इन दिल्ली, यानी कि जिन वर्ड्स को भी लोग गूगल के ऊपर सर्च करते हैं उन्हें कीवर्ड कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारा जो कीवर्ड है वो है सोलर पैनल इन दिल्ली। उसके बाद में हमारा आता है solar panel house, solar panel for house, तो ये हमारा कीवर्ड है यहाँ पर। तो हमने देखा गूगल के ऊपर गूगल सर्च के लिए आपको यहाँ पर के ऊपर आपको टॉप में आने के लिए या फिर यहाँ पर जब भी कोई आपका कस्टमर सर्च करे तो हमारा यहाँ पर ऐड चलना जरूरी है। अब यहाँ पर ऐड कैसे चलते हैं, जो ऐड चलते हैं वो गूगल एड्स के थ्रू चलते हैं। उनके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, फिर से उनके लिए सबसे पहले आपके पास में एक वेबसाइट का होना ज़रूरी है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर वेबसाइट आ रखी है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या किया जाता है कि हमारे जो वैल्यूएबल कीवर्ड है उनको फाइंड आउट करना पहला स्टेप मैंने ऑलरेडी क्लियर किया है कि आपके पास में वेबसाइट होनी चाहिए, लेकिन प्लानिंग के अकॉर्डिंग, SEO के अकॉर्डिंग, गूगल एड्स के अकॉर्डिंग आपकी वेबसाइट बनी होना बहुत ही जरूरी है। अब यहाँ पर गूगल एड्स की जो शुरुआत होती है वो हमारी होती है कीवर्ड फाइंड करने से। अब कीवर्ड आपको वैल्यूएबल कीवर्ड फाइंड करने हैं। कीवर्ड क्या होते हैं ऑलरेडी मैंने बताया, जिन चीज़ों को लोग गूगल के ऊपर सर्च करते हैं उनको हम, जिन वर्ड्स को गूगल के ऊपर लोग सर्च करते हैं उनको कीवर्ड कहा जाता है। तो यहाँ पर कीवर्ड हमारे लिए सोलर पैनल के लिए अगर मैं बात करूँ तो जनरल तीन चार कीवर्ड हैं जो काफ़ी कॉमन रहते हैं। इनके अलावा और भी कीवर्ड हैं जो कि आप रिसर्च करके फाइंड आउट कर सकते हैं, जैसे कि solar panel dealer in Delhi, solar panel dealer near me, solar panel distributor या फिर solar panel installation near me Delhi और फरीदाबाद। तो जो भी लोकेशन बेस्ड कीवर्ड होते हैं नियर मी या फिर जिनके साथ में आप लोकेशन ऐड करते हैं या फिर जो आपके प्रोडक्ट होते हैं वो हमारे कीवर्ड होते हैं और इन्हीं के अकॉर्डिंग हमें अपनी वेबसाइट के अंदर लैंडिंग पेज बनाना होता है। अब लैंडिंग पेज क्या होता है, जिस पेज के ऊपर यूजर फर्स्ट टाइम लैंड करता है या फिर जिस पेज के ऊपर यूजर लैंड करता है उसको हम लैंडिंग पेज कहते हैं। इसको हम एक एग्जाम्पल के साथ में समझते हैं। जैसे कि मैंने सर्च किया सोलर पैनल इन दिल्ली। अब यहाँ पर सबसे ऊपर एक वेबसाइट आती है सन एडिशन डॉट इन। अब इनकी जो वेबसाइट है, इनका जो यू आर एल है फिर वेबसाइट का नेम है वो है सन एडिशन डॉट इन। अब लेकिन जो एड यहाँ पर चल रही है वो एक दूसरे पेज के ऊपर चल रही है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हमारे सामने पेज ओपन होता है sun edition dot in slash solar solution in Delhi N C R. तो यहाँ पर इन्होंने अलग से एक दिल्ली एन सी आर के लिए एक पेज बनाया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो पेज है स्पेशल दिल्ली एन सी आर के लिए बना हुआ है। यहाँ पर इस कस्टमर की सारी जो डिटेल है वो यहाँ पर कलेक्ट की जाएगी। इन्होंने अपनी वेबसाइट के अंदर सभी डिटेल को ऐड किया है, इक्कीस सिटीज़ में अवेलेबल है। तो इसी टाइप के जो आपका जो एक लैंडिंग पेज है जो वो कि कीवर्ड बेस के ऊपर बनेगा, ये आपका S E O के अंदर भी हेल्प करेगा, गूगल एड्स के अंदर भी हेल्प करेगा। तो इसलिए कीवर्ड बेस आपका जो पेजेस है, लैंडिंग पेज है, वो आपकी वेबसाइट के ऊपर बनेंगे। उसके बाद में जो हमारी एड है वो चलेंगी। गूगल की एड कैसे चलाते हैं वो मैं किसी आने वाले वीडियो के अंदर ज़रूर कवर करूंगा। अब बात करते हैं हम दूसरी दूसरी चीज़ के बारे में। तो यहाँ पर हम जो दूसरा तरीका है वो हमारा है S E O ऑर्गेनिक का। अब यहाँ पर मैं S E O ऑर्गेनिक, जैसे कि हमने देखा जब भी हम गूगल के ऊपर सर्च करते हैं तो यहाँ पर सबसे ऊपर ऐड के रिजल्ट आते हैं। अब हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, अब यहाँ पर आते हैं हमारे गूगल मैप्स के रिजल्ट। इनको बोलते हैं हम लोकल रिजल्ट। आप लोकल रिजल्ट या फिर लोकल S E O आप इनको कह सकते हैं, या फिर मैप रिजल्ट आप इनको कह सकते हैं। उसके बाद में हम थोड़ा सा नीचे करते हैं पीपल ऑल्सो आस्क, ये S E O का पार्ट है। उसके बाद में हम थोड़ा सा और नीचे सर्च करते हैं तो यहाँ पर इंडिया मार्ट डॉट कॉम है, टाटा पावर सोलर है, लूम सोलर है, जस्ट डायल है, तो it's my सन है, हिंदुस्तान टाइम्स है, या फिर काफ़ी वेबसाइट यहाँ पर सोन सन एनर्जी। उसके बाद में यहाँ पर काफ़ी वेबसाइट आ जाती हैं। तो ये जो रिजल्ट आते हैं सबसे ऊपर हमारे ऐड के रिजल्ट आते हैं गूगल एड्स, उसके बाद में हमारे लोकल S E O के रिजल्ट आते हैं, उसके बाद में हमारे S E O के रिजल्ट आते हैं, यानी कि ऑर्गेनिक रिजल्ट, जिनको हमें पैसे गूगल को हमने डायरेक्टली पैसे नहीं दिए, उनको हमने अपनी वेबसाइट को काम करके अपनी वेबसाइट के ऊपर हमने अच्छा काम किया, बैकलिंक अच्छे बनाए, उनके बेस के ऊपर हमारी जो वेबसाइट की रैंकिंग आई है, वो जो रिजल्ट है ये हमारे ऑर्गेनिक रिजल्ट हैं।
तो इनको हम थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। तो यहाँ पर SEO ऑर्गेनिक क्या होता है? SEO जनरली कुछ ऐसे जो प्रैक्टिस है, एक काफ़ी जो ऐसे टास्क हैं या फिर आप एक ग्रुप ऑफ टास्क कह सकते हैं जिनका यूज़ करके हम अपनी वेबसाइट को बेटर बनाते हैं, अपनी वेबसाइट के लिए अच्छे बैकलिंक क्रिएट करते हैं और जिसके अकॉर्डिंग उसके बाद में हमें रैंकिंग हमारी आती है। तो जनरली रैंकिंग के अंदर तीन से छः महीने लग सकते हैं ऑर्गेनिक रैंकिंग के अंदर। यहाँ पर आपको दोनों चीज़ें अलग हैं, गूगल एड्स अलग है और SEO के जो रिजल्ट हैं वो अलग हैं। तो यहाँ पर आपको तीन से छः महीने यहाँ पर लग सकते हैं। ये डिपेंड करेगा आपकी जो कंपटीशन है, आपके जो कीवर्ड है या फिर आपके एरिया के अंदर कंपटीशन क्या है, उन चीज़ों के बेस के ऊपर कीवर्ड की टारगेटिंग क्या है और हमारी वेबसाइट के ऊपर हमने कितना काम किया है, कितना अच्छा कंटेंट है, कितने अच्छे बैकलिंक है या फिर कितनी वेबसाइट के ऊपर हमने उनका उसका प्रमोशन कर रखा है, उन सभी चीज़ों के बेस के ऊपर हमारा ये काम करेगा। SEO के रिलेटेड मैं आगे भी वीडियोज़ लेके आने वाला हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अब यहाँ पर अगर आपको क्विक रिजल्ट चाहिए तो आप यहाँ पर गूगल एड्स रन कर सकते हो। अगर आपको लॉन्ग टर्म के अंदर रिजल्ट चाहिए तो आप यहाँ पर SEO यूज कर सकते हो। अब हम SEO के अंदर भी हमारे दो पार्ट होते हैं। सबसे पहला होता है हमारा ऑन पेज SEO, दूसरा होता है हमारा ऑफ पेज SEO। अगर मैं ऑन पेज SEO की बात करूं तो जब भी हम अपनी वेबसाइट के ऊपर काम करते हैं, जैसे कि मैं एग्जांपल के साथ में अगर आपको बताऊं तो यहाँ पर जो ऑन पेज SEO, हम अपनी वेबसाइट के ऊपर कितना अच्छा कंटेंट डालते हैं, क्या चीज़ें हम ऐड करते हैं, वो सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं हमारी वेबसाइट के ऊपर, उसको हम ऑन पेज SEO बोलते हैं। जैसे कि हमने इस वेबसाइट को बनाया, यहाँ पर हमने अपने कीवर्ड को ऐड किया, अपने प्रोडक्ट को ऐड किया, अपने जो प्रोजेक्ट हैं उन सभी चीज़ों को यहाँ पर हमने जो रिसेंट प्रोजेक्ट है उनको ऐड किया, लोकेशन कौन सी लोकेशन के अंदर सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं, प्रोसेस क्या है, कौन से ब्रांड्स के अंदर डील करते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर ज़रूर डालिए। तो ये जो सारी चीज़ें होंगी जब आप अपनी वेबसाइट के ऊपर काम करते हैं तो उसको हम बोलते हैं ऑन पेज SEO. अब ऑफ पेज SEO क्या होता है, हम अपनी वेबसाइट का जो प्रमोशन है वो दूसरी वेबसाइट के ऊपर जाकर करते हैं या फिर बैकलिंक बनाते हैं। SEO की लैंग्वेज में आप हम इसे बैकलिंक भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो ऑफ पेज SEO, इसका अगर मैं आपको आसान भाषा में बताऊं तो जनरली हमारा हम दूसरी वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, जैसे कि हम यूट्यूब के ऊपर गए, फेसबुक के ऊपर गए, इंस्टाग्राम के ऊपर गए, पिंटरेस्ट के ऊपर गए, जस्ट डायल के ऊपर गए या फिर इंडिया मार्ट के ऊपर गए, इन सभी वेबसाइट के ऊपर हम जाते हैं और अपना जो सोलर पैनल का जो बिजनेस है उसका हम प्रमोशन करते हैं। प्रमोशन कैसे करते हैं, हम अपने बिजनेस को वहाँ पर ऐड करते हैं, अपने बिजनेस की फोटो ऐड करते हैं, अपने बिजनेस की वीडियो ऐड करते हैं या फिर अपने बिजनेस की डिटेल ऐड करते हैं या फिर अपने बिजनेस से रिलेटेड दूसरे टाइप का जो कंटेंट है वो हम वहां पर ऐड करते हैं, जिससे कि गूगल को पता लगता है कि ये हमारा बिजनेस है और इसका जो कनेक्शन है वो किसी भी एक्स वाई जेड बिजनेस से है, जिसकी वेबसाइट ये है, जिसका फ़ोन नंबर ये है और जिसका एड्रेस ये है, जो भी आप वहां पर डालते हैं, तो इसको हम ऑफ पेज SEO बोलते हैं। अब ऑन पेज SEO के अंदर फिर से आपको ज़रूरी चीज़ें क्या हैं, कीवर्ड सबसे ज़रूरी है हमारा कीवर्ड, जो कि हमने वेबसाइट वाले एरिया के अंदर कवर किया था। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि जो आपकी वेबसाइट है वो S E O के अकॉर्डिंग और गूगल एड्स के अकॉर्डिंग बनी होना ज़रूरी है। अगर आपकी एक बार वेबसाइट अच्छी बन जाती है तो वो आपको हर जगह काम आएगी। तो आपको यहाँ पर कीवर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो पेजेस हैं वो यहाँ पर बनाने पड़ेंगे और उन्हीं के अकॉर्डिंग हम उन पेजेस के अंदर कंटेंट क्रिएट करेंगे। ऑफ पेज S E O की अगर हम बात करें तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि यहाँ पर डिफरेंट टाइप की वेबसाइट होती हैं, उनके ऊपर जाकर हम अपनी वेबसाइट का प्रमोशन करते हैं, अपने बिजनेस का प्रमोशन करते हैं। उनमें से कुछ हमारे हैं बिजनेस लिस्टिंग है, आर्टिकल के बैकलिंक है, या फिर इन इमेज है, इन्फोग्राफ है, वीडियो सबमिशन होता है, वीडियो के बैकलिंक बनाए जाते हैं, या फिर गेस्ट पोस्ट, या फिर आप पेड बैकलिंक का भी यूज कर सकते हैं। काफ़ी अलग अलग तरह के यहाँ पर S E O के अंदर बैकलिंक होते हैं। अब बात करते हैं हम लोकल S E O की। हमने देखा कि गूगल के ऊपर जनरली हमारे सामने तीन तरह के रिजल्ट आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी हम किसी कीवर्ड को सर्च करते हैं तो अलग काफ़ी अलग तरह के रिजल्ट भी आते हैं, वो हमारे कीवर्ड के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर हम सोलर पैनल के बिजनेस की हम बात करें तो यहाँ पर आपको मेनली जो आपके सोलर पैनल बिजनेस के लिए ज़रूरी है वो यहाँ पर आपके सामने तीन की तीन जो रिजल्ट हैं वो ज़रूरी हैं। जो हमारा ऐड का रिजल्ट है, उसके बाद में हम बात करें तो हमारा जो गूगल मैप्स का रिजल्ट है वो ज़रूरी है। उसके बाद में हम बात करें तो हमारे जो S E O के रिजल्ट हैं वो ज़रूरी हैं। इसके साथ ही जो पीपल ऑल्सो आस्क का जो सेक्शन है वो भी हमारा वेबसाइट के अंदर कवर हो जाएगा। S E O के अंदर ही हम इस चीज़ को इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अलावा आप वीडियोज़ के जो रिजल्ट हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और उसके लिए अलग से आप अपना जो सोलर पैनल जो आपका बिजनेस है उसके लिए आप वीडियोस बना सकते हैं और अपने जो सोलर पैनल का बिजनेस है, अब जो आपका यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर वो सारी चीज़ें ऐड यहाँ पर हो जाएंगी। तो अब हम बात करते हैं कि हमारा जो लोकल S E O है वो कैसे ज़रूरी है। अब यहाँ पर आपने देखा जो मैप की लिस्टिंग है वो हमारी लोकल S E O के थ्रू आती है। इनको आप मैप की लिस्टिंग कह सकते हैं या फिर आप गूगल my business की लिस्टिंग कह सकते हैं। अब हम लोकल S E O के अंदर आते हैं। लोकल S E O आप यहाँ पर अपना जो एड्रेस है वो आपका यहाँ पर कैसे आ सकता है, जैसे कि मैंने सर्च किया यहाँ पर सोलर पैनल इन फरीदाबाद, सबसे ऊपर हमारा आता है लूम प्राइवेट लिमिटेड, दूसरे नंबर के ऊपर आता है हमारा सर्विपैक्ट सोलर सॉल्यूशन जो कि मेरा एक क्लाइंट है, उसके लिए हम काम करते हैं। तो यहाँ पर इनकी रैंकिंग यहाँ पर दूसरे नंबर के ऊपर कैसे आई, ये एक गूगल my business की लिस्टिंग है जो कि लोकल S E O के यूज से आती है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि गूगल my business की आपका जो भी बिजनेस है जो आपका, उसके लिए आपको गूगल my business की लिस्टिंग जो आपको क्रिएट करनी है। गूगल my business की लिस्टिंग कैसे क्रिएट करते हैं वो ऑलरेडी मैंने एक वीडियो के अंदर बताया है, जिसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। अब गूगल my business के अंदर जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो है आपका जो बिजनेस है वो गूगल के अंदर ऐड करना है, आपकी प्रोफाइल वहाँ पर आपको कंप्लीट करनी है, प्रॉपर कीवर्ड के अकॉर्डिंग टारगेटिंग होना ज़रूरी है, रिव्यूज़ और रेटिंग है वो ज़रूरी है, और आपके जो पोस्ट और कंटेंट है वो ज़रूरी है। जैसा कि अगर यहाँ पर मैं एग्जांपल के थ्रू बताऊँ आपको, तो इस जो सर्वीपैक्ट की जो बिजनेस लिस्टिंग है उसके ऊपर हमने यहाँ पर सारी चीज़ें ऐड की हुई। यहाँ पर एड्रेस आप देख सकते हैं, वेबसाइट यहाँ पर ऐड की हुई है, फ़ोन नंबर है, प्रोडक्ट यहाँ पर ऐड कर रखे हैं, आप देख सकते हैं, अलग अलग कैटेगरीज हैं, क्वेश्चन आंसर यहाँ पर ऐड हैं, रिव्यूज़ आप देख सकते हैं। इसके साथ ही जो डिस्क्रिप्शन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, कीवर्ड टारगेटेड यहाँ पर हमने डिस्क्रिप्शन लिखा है। इसके साथ ही जो पोस्ट हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनको हम पोस्ट बोलते हैं। देखिए जनरली एक जैसे कि आप फेसबुक पेज के ऊपर या फिर प्रोफाइल के ऊपर पोस्ट करते हैं, वैसे ही यहाँ पर भी पोस्ट होती हैं और कीवर्ड टारगेटेड पोस्ट आप यहाँ पर कर सकते हैं, जिनसे कि आपकी जो रैंकिंग है उसके आने के चांसेस काफ़ी इंक्रीज होते हो जाते हैं। इसके बाद में आप लोकल SEO या फिर अपनी इंक्रीज की अपनी लिस्टिंग की जो रैंकिंग है उसको इंक्रीज करने के लिए बिजनेस लिस्टिंग की हेल्प ले सकते हैं। बिजनेस लिस्टिंग क्या होता है? अपने बिजनेस को किसी दूसरी वेबसाइट के ऊपर ऐड करना। जैसे कि जस्ट डायल के ऊपर अगर आप अपने बिजनेस को ऐड करते हैं तो वो एक आपके लिए बिजनेस लिस्टिंग होगी। वहां पर आपको अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करना है SEO के अकॉर्डिंग, कीवर्ड टारगेटिंग के अकॉर्डिंग, और जो आपकी डिटेल है उन सभी डिटेल को आपको करेक्ट रखना है। नैप यानी कि नेम, एड्रेस और फोन नंबर, ये सभी डिटेल आपके बिजनेस की करेक्ट होनी चाहिए। प्लस में यहाँ पर मैंने एडिशनली एक पॉइंट ऐड कर दिया है जो कि हमारा है वेबसाइट का। आपकी नेम, एड्रेस, फोन नंबर और वेबसाइट, ये सभी डिटेल आपकी करेक्ट होना ज़रूरी है। तो इससे क्या हुआ कि आपके जो लोकल लिस्टिंग है उसकी रैंकिंग यहाँ पर बूस्ट होगी। इसके साथ ही लोकल लिस्टिंग के साथ साथ आपकी जो वेबसाइट की रैंकिंग है उसके अंदर भी आपको इंप्रूवमेंट दिखाई देगी। अब बात करते हैं कि अगर आपको जल्दी रिजल्ट चाहिए तो आप गूगल एड्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म के अंदर रिजल्ट चाहिए तो आप लोकल SEO और जो हमारा SEO ऑर्गेनिक है उसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो अभी तक हमने देखा कि गूगल के ऊपर आप अपने बिजनेस को कैसे रैंक करवा सकते हैं। अब बात करते हैं हम सोशल मीडिया का यूज़ करके हम कैसे लीड जनरेट कर सकते हैं। जनरली जब भी आप सोशल मीडिया को स्क्रॉल करते हैं तो आपने काफ़ी ऐड देखे होंगे, तो ऐसे ही आप भी सोशल मीडिया पे अपने बिजनेस के लिए ऐड रन कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा आता है फेसबुक और इंस्टाग्राम। जनरली हम इंडिया की अगर बात करें तो फेसबुक, इंस्टाग्राम सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही आप लिंक्डइन एड्स को भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप प्रोफेशनल लोगों को टारगेट करना चाहते हैं तो। ये आपकी कंप्लीट स्ट्रेटजी के ऊपर डिपेंड करेगा। अब फेसबुक, इंस्टाग्राम या फिर हम सोशल मीडिया के अंदर अगर हम बात करें तो सोशल मीडिया के अंदर एक हमारी रेगुलर पोस्टिंग चलेगी। जो लोग हमारे साथ में कनेक्ट हो चुके हैं उनके लिए आपको पोस्ट डालना ज़रूरी है ताकि आपका जो बिजनेस है वो लगे कि अपने आप एक्टिव हैं। आप सोलर की जो आपने रिसेंट पोस्ट की है वो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं, या फिर आपने क्या क्या चीज़ें जो रिसेंट प्रोजेक्ट किए हैं आपने, या फिर आप अदर मार्केटिंग का जो मटेरियल है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर यहाँ पर मैं सर्वीपैक्ट का अगर आपको बिजनेस दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने काफ़ी यहाँ पर पोस्ट कर रखे हैं, जो कि आप भी ऐसे ही डिज़ाइन करके पोस्ट यहाँ पर फेस्टिवल से रिलेटेड पोस्ट आप डाल सकते हैं, या फिर आप अपनी लिस्टिंग की रैंकिंग है वो आप दिखा सकते हैं। आप अलग अलग चीज़ें यहाँ पर ई एम आई के ऊपर आप अवेलेबल करवाते हैं, या फिर आपने रिसेंट प्रोजेक्ट कोई किया है तो ये सारी पोस्ट आप अपने सोशल मीडिया के ऊपर डाल सकते हैं। तो रेगुलर पोस्टिंग क्यों ज़रूरी है? हमारे वेबसाइट या जो हमारा सोलर पैनल का बिजनेस है उसकी अथॉरिटी बिल्ड करने के लिए वो सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। उसके बाद में हमारा आता है लीड जनरेट करने के लिए हम क्या करेंगे। लीड जनरेट करने के लिए हम फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर लीड जनरेशन की ऐड चला सकते हैं। लीड जनरेशन का सिंपल सिंपल मीनिंग है कि हमें कस्टमर की इंक्वायरी जनरेट करनी है, कि हम चाहते हैं कि लोग हमारे पास में आएँ, इंक्वायरी करें, या तो वो अपना फ़ोन नंबर हमें दें, ईमेल I D दें, अपना नाम बताएं, या फिर वो डायरेक्ट हमें कॉल करें। तो यहाँ पर आप सोशल मीडिया की फेसबुक इंस्टाग्राम की लीड जनरेशन एड्स चला सकते हैं। लीड जनरेशन एड कैसे चलाते हैं, ऑलरेडी मैंने काफ़ी वीडियो बना रखी है इसके ऊपर, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। लेकिन मैं सोलर बिजनेस के लिए जो फेसबुक लीड जनरेशन की एड्स हैं वो कैसे रन की जाती हैं उसके लिए दो या तीन दिन के अंदर मैं एक स्पेसी एक स्पेशल और डेडिकेटेड वीडियो लेके आने वाला हूँ, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर मैं यहाँ पर आपको ब्रीफ में बताऊँ तो लीड जनरेशन के अंदर हमारी जो एड है वो दो या तीन तरह से आप चला सकते हो। सबसे पहले कॉल एड, आप कॉल एड चलाओगे, लोगों को आपकी एड जो भी जिस अगर पर्टिकुलर एरिया की हम बात करें, अगर जो लोग फरीदाबाद में रहते हैं, जो लोग दिल्ली में रहते हैं, या फिर जो आपका बिजनेस है उसके पाँच, दस या फिर पंद्रह किलोमीटर के एरिया के अंदर रहते हैं और जो सोलर के अंदर इंटरेस्टेड हैं या फिर आपके टारगेटेड कस्टमर हो सकते हैं, उनको हम एड दिखा सकते हैं। वो आपकी एड देखेंगे, वहाँ से वो आपको कॉल करेंगे या फिर आपका जो फॉर्म है वो सबमिट करेंगे। तो यहाँ से आपके पास में लीड लीड की जो इंक्वायरी है वो यहाँ पर जनरेट होंगी। तो अभी तक हमने देखा कि दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारे लिए, गूगल के ऊपर रैंक करना, दूसरा है सोशल मीडिया से यूजर्स को अट्रैक्ट करना, यूजर्स जो इंक्वायरी है वो जनरेट करना। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हमने बात की। अब बात करते हैं हम कॉस्टिंग के बारे में। तो इतनी इन सारी चीज़ों की जो कॉस्टिंग है वो हमें क्या आ सकती है। तो जो कॉस्टिंग है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया था, जो कॉस्टिंग है वो जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो आपका काफ़ी अच्छा है डिजिटल मार्केटिंग के अंदर। यहाँ पर मैं कॉस्टिंग की बात करूँ तो जो आपकी वेबसाइट है वो डिपेंड करेगी, जो एक बेसिक वेबसाइट है वो पाँच से दस हज़ार के अंदर आपकी बन जाएगी। लेकिन अगर आप एडवांस और एक SEO के अकॉर्डिंग, गूगल एड्स के अकॉर्डिंग वेबसाइट बनवाना चाहते हैं तो उसकी जो कॉस्टिंग है वो आपकी दस से पंद्रह हज़ार होगी। ये डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर। यहाँ पर आपको दस से पंद्रह हज़ार के अंदर एक अच्छी क्वालिटी की जो वेबसाइट है वो आपको मिल जाएगी। ये जो सारे जो रेट आपको मैं बता रहा हूँ या फिर जो प्राइसिंग है वो सारी मार्केट प्राइस के ऊपर डिपेंड करती है। आपसे इस इससे आपको थोड़ा बहुत ऊपर या फिर थोड़ा बहुत नीचे आपको जो प्राइसिंग है वो मिल सकती है, depending on the quality of work. अब बात करते हैं कि SEO की।
S E O या फिर सोशल मीडिया, ये दोनों चीज़ें जो हैं वो आपकी मंथली वर्क होते हैं। जो ये सारी चीज़ें आपको रेगुलर करनी पड़ती हैं। तो इनके लिए जो आपकी कॉस्टिंग रहेगी वो अप्रोक्सीमेट पाँच से दस हज़ार आप हम कह सकते हैं कि S E O के लिए। ये भी डिपेंड करेगा वर्क के ऊपर और प्लान के ऊपर और कंपटीशन के ऊपर। उसके बाद में हमारा आता है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया का जो कॉस्टिंग है, नॉर्मल पोस्टिंग की अगर मैं बात करूं तो ये आपकी तीन से पाँच हज़ार के अंदर पड़ेगी। अगर आप कंप्लीट सोशल मीडिया एड वगैरह आप चलवाना चाहते हैं तो ये आपकी अप्रोक्सीमेट पाँच से दस हज़ार आप कह सकते हैं। ये डिपेंड करेगा कि आप क्या क्या चीज़ें वहाँ पर कवर करना चाहते हैं। उसके बाद में हमारा आता है पेड एड। जैसा कि मैंने बताया गूगल के ऊपर आपको एड रन करनी पड़ेंगी, ऐसे ही आपको सोशल मीडिया के ऊपर एड रन करनी पड़ेंगी। तो उनके लिए जो आपका बजट है वो डिपेंड करता है आपके बजट के ऊपर कि आपका प्लान क्या है, आपका बजट क्या है। अगर मैं आपको एक रफ एस्टिमेट बताना चाहूँ तो आप डेली का पाँच सौ रुपये पर डे के बजट से आप स्टार्टिंग कर सकते हैं। दूसरा सबसे ज़रूरी बात यह है कि इन सभी चीज़ों का जो रिजल्ट है, मार्केटिंग का रिजल्ट कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपको एक दिन में या फिर एक वीक के अंदर आपको मिल जाएगा। वो डिपेंड करता है कि किस तरह के टास्क परफॉर्म किए जा रहे हैं और किस तरह की जो प्लानिंग है वो आपकी हो रखी है। जनरली मार्केटिंग का जो रिजल्ट है वो आपको एक महीने से लेकर तीन महीने तक आपको दिखने का टाइम लग सकता है। अगर आपको जल्दी रिजल्ट चाहिए तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, आप गूगल एड्स का यूज़ कीजिए। सबसे पहले आप वेबसाइट बनवाइए और गूगल एड्स का यूज़ कीजिए। इसके साथ ही आप गूगल my business का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म और स्टेबल रैंकिंग चाहिए तो आप S E O के लिए आप जा सकते हैं। अगर मैं ओवरऑल कॉस्टिंग की बात करूं तो यहाँ पर ओवरऑल जो कॉस्टिंग है वो आपकी बीस से पचास हज़ार रुपये पड़ेगी। लेकिन आपके बिजनेस के लिए जो ब्रांड है वो आपका एक आपका जो बिजनेस है, आपका जो सोलर पैनल या फिर चाहे आप डीलर हैं, distributor हैं या फिर इंस्टॉलेशन करते हैं, ये सारी जो कॉस्टिंग है वो आपकी एक बार लगेगी। वेबसाइट आप जो प्रेजेंस है वो आप वन टाइम में काफ़ी अच्छी प्रेजेंस यहाँ पर बन जाएगी, लेकिन जो आपको बेनिफिट है वो काफ़ी बेनिफिट आर ओ आई जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। अगर आपको सोशल मीडिया या फिर गूगल एड से आपके पाँच से दस क्लाइंट भी वन मंथ के अंदर आते हैं तो वो भी आपके जो आपने कॉस्टिंग लगाई है उसको ईजिली कवर कर देंगे और आगे से जो क्लाइंट आएंगे वो आपके प्रॉफिट के अंदर आप रहोगे। तो ये ज़रूरी है। तो अभी मैंने कॉस्टिंग की बात की। अब मैं इन सभी चीज़ों को अगर मैं समराइज़ करूं, अगर ये टेक्निकल चीज़ें आपको समझ में ना आई हों और इन सभी चीज़ों का जो समराइज़ है वो क्या होगा इस वीडियो को देखने के बाद में आप क्या करेंगे, तो सिंपल है। इस वीडियो को देखने के बाद में सबसे पहले आप अपने बिजनेस के लिए सोलर, जो आपकी सोलर पैनल का बिजनेस है उसके लिए आप वेबसाइट बनवाइए। उसके बाद में जो वेबसाइट है वो आपकी, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि आपकी वेबसाइट जो है वो गूगल के अकॉर्डिंग और गूगल एड्स के अकॉर्डिंग और लोकल S E O के अकॉर्डिंग होनी ज़रूरी है, ताकि आपकी रैंकिंग भी आए। अगर आप एड्स चलवाना चाहें तो वो भी आप चला सकें।
दूसरे नंबर के ऊपर आपको क्या करना है कि अपना जो बिजनेस है वो गूगल my business के ऊपर ऐड करना है। तीसरे नंबर के ऊपर आप गूगल कॉल एड रन कर सकते हैं या फिर लैंडिंग पेज के जो ऐड हैं गूगल के अंदर, ये दोनों तरीके से ऐड रन होते हैं, आप ये दोनों ट्राई कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन the strategy. अब यहाँ पर चौथे नंबर के ऊपर हमारा आता है फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर, यानी कि आप सोशल मीडिया का यूज़ कर सकते हैं लीड जनरेट करने के लिए। यहाँ पर अगर मैं कॉस्टिंग की बात करूँ तो पर लीड की जो कॉस्टिंग है वो अप्रोक्सीमेट थर्टी से लेकर फिफ्टी या फिर सिक्सटी के अराउंड हो सकते हैं, depending on the quality, depending on the targeting, depending on the location. इन सभी चीज़ों के बेस के ऊपर जो कॉस्टिंग है वो थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। अब मैं ओवरऑल अगर कॉस्टिंग की बात करूं तो आपकी जो वेबसाइट की कॉस्टिंग है वो आपकी दस से पंद्रह हज़ार के अंदर आपकी वन टाइम कॉस्टिंग है। लेकिन इसका जो बेनिफिट है, जैसा कि मैंने बताया, ये आपकी लाइफ टाइम के लिए वेबसाइट रहेगी और आपको गूगल एड्स के अंदर भी हेल्प मिलेगी, लोकल SEO के अंदर भी, और आप जो अपना कैटलॉग है वो भी आप इजीली अपनी वेबसाइट के ऊपर अपलोड करके जो आपकी प्रोफाइल है उसको यूजर्स को इजीली शेयर कर सकते हैं और इजीली आप रिटारगेट भी कर सकते हैं। जो कस्टमर आपसे नहीं लिया आप उन कस्टमर को रिटारगेट भी कर सकते हैं, दोबारा ऐड दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं गूगल my business के बजट की बात करूँ तो ये आपका मंथली बजट आपका दस से लेकर पंद्रह हज़ार के अंदर आपका ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। अगर हम रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की बात करें, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, यहाँ पर जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी अच्छा है। अगर आप ट्रेडिशनल मार्केटिंग का कंपेयर करेंगे तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप कंपेयर नहीं भी करते हैं तो भी आप जो पैसे आप लगाने वाले हैं उससे ज़्यादा ही आपको यहाँ पर रिटर्न मिलने वाला है। और लॉन्ग टर्म के अंदर तो जो आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो डबल, ट्रिपल या फिर काफ़ी गुना होता जाएगा स्लोली। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव है, सजेशन है या फिर आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेंगी, आप वहां पर मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।